नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। अगर आपकी कंपनी ESTABLISHMENT या शॉप है तो आप अपनी कंपनी का अगर GST नंबर लेना चाहते हैं, अपनी ESTABLISHMENT कंपनी को GST के अंदर कवर करना चाहते हैं, तो आप अपनी कंपनी का GST का नंबर ले सकते हैं। दोस्तों GST number free of cost है, यानी कोई भी गवर्नमेंट फीस नहीं है। आपको GST नंबर यानी कि GST की साइट पे आपको अपना APPLY करना है, आपको उसके कुछ डॉक्यूमेंट डालने हैं। यानी कि डॉक्यूमेंट मैं आपको बता देता हूँ। डॉक्यूमेंट में आपको ओनर का पैन नंबर चाहिए। अगर आपकी प्रोप्राइटरशिप है तो आपको ओनर का पैन नंबर चाहिए। अगर आपकी प्राइवेट लिमिटेड या पार्टनरशिप कंपनी है तो आपको कंपनी का पैन नंबर बनवाना पड़ेगा, उसमें आपको कंपनी का पैन नंबर चाहिए। अगर आपकी ESTABLISHMENT या कंपनी या शॉप रेंटेड है या रेंट पे है तो आपको कंपनी या शॉप का यानी कि आपकी ESTABLISHMENT का रेंट एग्रीमेंट चाहिए। अगर आपकी खुद की है तो आप इलेक्ट्रिसिटी बिल उसमें लगा सकते हैं। दोस्तों इसमें आपके सभी ओनर के या पार्टनरशिप हो या प्रोप्राइटरशिप हो, उसमें आपके सभी ओनर का आपको address proof चाहिए और एक उसमें आपको सभी ओनर की बैंक डिटेल आपको चाहिए, यानी कि बैंक की कॉपी आपको वहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी। तो दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा आप कैसे REGISTRATION कर सकते हैं। दोस्तों आपको GST की साइट को लॉगिन करना है, यानी कि आपको GST की साइट को ओपन करना है। उसके बाद आपको सर्विस में जाना है। जैसे आप सर्विस में जाएंगे आपके सामने यहाँ पे REGISTRATION का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। REGISTRATION में आपको न्यू REGISTRATION पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप न्यू REGISTRATION पे क्लिक करेंगे, यानी कि न्यू REGISTRATION पे क्लिक करने के बाद आपसे आपकी कुछ बेसिक डिटेल मांगेगा, यानी कि जैसे कि आप टैक्स पेयर हैं तो आपको यहाँ पे टैक्स पेयर डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका स्टेट सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, यानी कि जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आपका office है, शॉप या ESTABLISHMENT या कंपनी है, आपको सिलेक्ट करनी है। यहाँ पे आपको नेम डालना है, यानी कि यहाँ पे आपको वो नेम डालना है जो आपके पैन नंबर पे प्रिंट है, यानी कि पैन कार्ड पे प्रिंट है। अगर आपकी प्रोप्राइटरशिप फर्म है तो आपको यहाँ पे प्रोप्राइटर का नेम डालना पड़ेगा और नेक्स्ट कॉलम में यहाँ पे परमानेंट अकाउंट में यहाँ पे आपको प्रोप्राइटर का पैन नंबर डालना पड़ेगा। अगर आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या पार्टनरशिप कंपनी है तो आपको यहाँ पे कंपनी का नेम डालना पड़ेगा, क्योंकि आपकी प्राइवेट लिमिटेड और पार्टनरशिप कंपनी का आपको कंपनी के नाम से पहले पैन नंबर बनवाना पड़ेगा, यानी कि पैन कार्ड बनवाना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे आपको आपकी कंपनी का पैन नंबर डालना पड़ेगा, यानी कि आपकी कंपनी के नाम से ही पैन कार्ड बना हुआ है और आपकी कंपनी का पैन नंबर अलॉटेड है। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालनी है, यानी कि आप अपनी कंपनी की कोई भी एक वर्किंग ईमेल आईडी डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है। जैसे यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पे आपको करेक्टर डाल के उसको प्रोसीड पे क्लिक करना है। मैं अभी आपको डिटेल डाल के एक बार प्रोसीड पे क्लिक करके दिखा दूंगा। आप जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, यानी कि मोबाइल नंबर ओटीपी और ईमेल आईडी ओटीपी, यानी कि दोनों पे ओटीपी जाएंगे और दोनों पे अलग-अलग ओटीपी आपको मिलेगा। ईमेल आईडी पे ओटीपी आपको अलग मिलेगा, मोबाइल नंबर पे ओटीपी आपको अलग मिलेगा, यानी कि दोनों के ओटीपी आपको वहाँ पे डालने हैं। आपको मोबाइल ओटीपी मोबाइल ऑप्शन में डालना है, ईमेल आईडी ओटीपी आपको ईमेल आईडी ऑप्शन में डालना है और उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जैसे मैं अभी आपको एक बार करके दिखा देता हूँ।
जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे ओटीपी जाएंगे, यानी कि जो मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी गया है वो यहाँ पे आपको डालना है, जो ओटीपी आपके ईमेल आईडी पे गया है वो यहाँ पे आपको डालना है। यानी कि दोनों के आपको ओटीपी अलग अलग बॉक्स में डालने हैं। मोबाइल के बॉक्स में आपको मोबाइल का ओटीपी डालना है, ईमेल आईडी के बॉक्स में आपको ईमेल आईडी का ओटीपी डालना है और उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके ईमेल आईडी पे टीआर नंबर आ जाएगा, यानी कि आपको उस ईमेल आईडी से टीआर नंबर को कॉपी करना है। दोस्तों जैसे कि मेरा यहाँ पे टीआर नंबर आ चुका है, यानी कि मेरी ईमेल आईडी पे आ चुका है। अब मैं इस टीआर नंबर को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और वापस अपनी GST की साइट पे जाता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे दोबारा सर्विस में जाना है और सर्विस में आपको यहाँ पे REGISTRATION पे क्लिक करना है। REGISTRATION पे आपको सेम प्रोसेस अपनाना है कि नहीं, न्यू REGISTRATION में आपको क्लिक करना है। आप वहाँ से भी डायरेक्ट आ सकते हैं, यानी कि जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे आपका जो टीआर नंबर वहाँ पे जनरेट हो जाएगा। उसके बाद भी आप यहाँ पे डायरेक्ट पेज पे आ जाते हैं। अगर ये आप नहीं आते हैं तो दोबारा आप यहाँ से इस प्रोसेस से आ सकते हैं। उसके बाद आपको जैसे हमने यहाँ पे न्यू REGISTRATION पे किया था, अब हमने यहाँ पे टेम्परेरी रेफरेंस नंबर पे क्लिक करना है, यानी कि टीआर नंबर पे यहाँ पे क्लिक करना है, यानी कि हम टीआर नंबर जनरेट कर चुके हैं और आपको यहाँ पे अपना टीआर नंबर यहाँ पे डालना है, यहाँ पे करेक्टर डालने हैं और आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, यानी कि अब आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पे ओटीपी जाएगा, लेकिन अब की बार दोनों पे ओटीपी सेम रहेगा। आप दोनों में से कोई भी ओटीपी यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे ओटीपी डाल देता हूँ। जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, यानी कि यहाँ पे एक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक्शन के नीचे एक बॉक्स मिल जाएगा, उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने आपको अपनी पर्सनल और अपने ऑफिस की डिटेल यहाँ पे डालनी है। जैसे कि आपको यहाँ पे address proof डालना है, आपका भी और आपकी कंपनी का भी, ESTABLISHMENT या शॉप का। आप जैसे यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आपको अपनी कंपनी का नेम डालना है, यानी कि जो भी अपनी अपनी शॉप या ESTABLISHMENT का नेम है वो यहाँ पे डालना है। यहाँ पे आपको टाइप सेलेक्ट करना है, आपकी कंपनी शॉप ESTABLISHMENT प्रोपराइटरशिप है या पार्टनरशिप है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट के बाद यहाँ पे आपको अपने GST के सर्कल वार्ड यानी कि यूनिट को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। आप ये कैसे पता करेंगे, यानी कैसे कंफर्म करेंगे कि आपके GST का सर्कल वार्ड कौन से उसमें पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे नीचे भी आपको आपकी कंपनी का GST का कमीशन रेट डालना है, डिवीजन डालनी है, रेंज डालनी है। तो आप ये कहाँ से पता करेंगे, क्योंकि ये किसी को भी नहीं पता होता कि कौन सी कंपनी किस रेंज में पड़ेगी, क्या कमीशन रेट में पड़ेगा, क्या उसकी डिवीजन होगी। तो आप ये कैसे पता करेंगे? आपको यहाँ पे एक लिंक मिल जाएगा, एक रेफर लिंक मिल जाएगा। आप जैसे रेफर लिंक पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे प्रोसीड करना पड़ेगा। आपके सामने टैक्सेशन यानी कि GST की साइट खुल जाएगी, यानी कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ये टैक्सेशन की साइट है। आप यहाँ से आपको उसके बाद आपको यहाँ पे सर्विस पे जाना है। सर्विस के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने आप, आपका स्टेट मांगेगा, डिस्ट्रिक्ट मांगेगा, यानी कि आपको अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट आपको डालना पड़ेगा।
और आपको अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे अपना सर्कल, वार्ड, यानी कि जो भी आपके डिवीजन है यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी है। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ हरियाणा। हरियाणा के बाद इनके जहाँ पे भी जो इसका जोन है, इनकी पंचकूला है, पंचकूला के बाद हरियाणा में कितने कमिश्नर है, इनके गुड़गांव है, फरीदाबाद, पंचकूला, रोहतक। अगर यहाँ पे सिर्फ चार ही कमिश्नर हैं तो आप अगर सोनीपत की आपको डिस्ट्रिक्ट और रेंज सेलेक्ट करनी है तो आप कैसे करेंगे? आप यहाँ पे अपने नियर बाय डिस्ट्रिक्ट के यहाँ पे प्लस के निशान पर जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे खुल जाएगा। यानी कि इस कमिश्नर में, यानी कि रोहतक का जो कमिश्नर ऑफिस है उसके उसमें यहाँ पे चार डिवीजन आते हैं, यानी कि चार डिस्ट्रिक्ट आते हैं, रोहतक, भिवानी, हिसार, सिरसा और सोनीपत। जैसे कि हमारा डिस्ट्रिक्ट गुड़गांव है, हम वापस गुड़गांव में चले जाते हैं। अब गुड़गांव में भी यहाँ पे बहुत सारी रेंज हैं, तो अब इसमें हमारा ऑफिस किस रेंज में आता है, यानी कि हमारे ऑफिस का एरिया किस रेंज में आता है, वो यहाँ पे आपको देखना है। यहाँ पे आप जैसे ही डिवीजन पे क्लिक करेंगे, इनकी जितनी भी इसमें रेंज है, जो भी एरिया है, यहाँ पे आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे अगर आपका ऑफिस इस एरिया में पड़ता है तो आपकी रेंज ये रहेगी, अगर इस ऑफिस में पड़ता है यानी कि सेक्टर सत्रह के आसपास पड़ता है तो आपकी रेंज आर थ्री रहेगी। उसके बाद आपको सारी यहाँ पे ओपन करके देखनी है, यानी कि जिसमें भी आपको ऑफिस मिलता है आपको वो डालनी है। जैसे मैं वे, वेस्ट वन में चला जाता हूँ, उसके बाद अगर आपका ये ऑफिस पड़ता है तो आपको ये डालनी है। जैसे कि मेरा ऑफिस में यहाँ पे है, यानी कि इस एरिया में पड़ता है, तो मेरी रेंज है ये आर फोर्टी सिक्स है। तो अब मैं GST की साइट पे वापस आ जाऊंगा और यहाँ पे मैं यहाँ पे अपना जो डिस्ट्रिक्ट है, यानी जो यूनिट है, ये वेस्ट वार्ड वन सेलेक्ट यहाँ पे कर लूँगा। क्योंकि यहाँ पे जो मेरी डिवीज़न है, डिवीज़न यहाँ पे वेस्ट वन है, तो मैंने यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की गुड़गांव की वेस्ट वार्ड नंबर वन मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना कमिश्नरेट सेलेक्ट करना है। अगर आपका गुड़गांव में है तो आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे मेरा गुड़गांव का क्या कमीशन रेट है तो मैं गुड़गांव यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको अपनी डिवीजन सेलेक्ट करनी है कि जैसे मेरी डिवीजन वेस्ट वन है तो मैंने सेलेक्ट कर ली है। उसके बाद यहाँ पे आपको रेंज सेलेक्ट करनी है कि रेंज मेरी यहाँ पे फोर्टी सिक्स है, मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर ली है। अगर आप कैजुअल टैक्स पेयर हैं तो आपको यस करना है, नहीं तो आपको ऐसे रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने बिजनेस का रीजन सेलेक्ट करना है, यानी कि आप जो अपना GST का नंबर लेना चाहते हैं उसका क्या रीजन है, वॉलेंट्री बेसिस पे है या लायबिलिटी, आपकी जो लायबिलिटी है गुड सर्विस की वो ज़्यादा हो चुकी है, आपका बिजनेस ट्रांसफर हो चुका है, या आपके ओनर की डेथ हो चुकी है, या आपकी आपका कोई और रीजन है इसमें से आपको मिलता है तो सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप अदर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे वॉलेंट्री बेसिस सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कोई भी एक REGISTRATION सेलेक्ट करना है और उस REGISTRATION का आपको यहाँ पे REGISTRATION नंबर डालना है।
यानी कि आपको यहाँ पे REGISTRATION भी मिल जाएंगे। आपको इन्हीं REGISTRATION में से कोई एक REGISTRATION सेलेक्ट करना है। आप अदर में भी कर सकते हैं, अगर इनके अलावा कोई और REGISTRATION है तो आप अदर में कर सकते हैं। अदर में आप जैसे क्लिक करेंगे आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा ये किस टाइप का REGISTRATION है, किस department से है। तो जैसे मैं यहाँ पे शॉप एंड ESTABLISHMENT यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, registration under shop and establishment. ये हर ESTABLISHMENT का होता है, हर स्टेट में होता है। सबसे पहला जो REGISTRATION होता है वो शॉप एंड ESTABLISHMENT का होता है। आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको REGISTRATION नंबर डालना है, यानी कि जो भी आपका शॉप एंड ESTABLISHMENT का REGISTRATION है। यहाँ पे दोस्तों आपको REGISTRATION सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको उसका REGISTRATION नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको उसकी डेट डालनी है, जैसे कि मैंने यहाँ पे डाली हुई है। यहाँ पे REGISTRATION नंबर डाला हुआ है, यहाँ पे डेट डाली हुई है। आप जैसे ऐड पे क्लिक कर देंगे तो ये यहाँ पे आपका REGISTRATION आ जाएगा, जैसे ये ऑलरेडी आया हुआ है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यानी कि यहाँ पे आपको अपनी ओनर प्रोपराइटर की यहाँ पे डिटेल डालनी है, यानी कि यहाँ पे प्रमोटर या प्रोपराइटर या पार्टनर जो भी आपने सेलेक्ट किया था, जिस टाइप की भी आपकी कंपनी है, यहाँ पे आपको डिटेल डालनी है। यहाँ पे आपको नाम डालना है, नाम आपका आ जाएगा। यहाँ पे आपको फादर नेम डालना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालनी है, मोबाइल नंबर आ जाएगा, यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे ईमेल आईडी आ जाएगी। यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको अपने ओनर का यहाँ पे डेजिग्नेशन डालना है, जिसकी भी आप यहाँ पे डिटेल डाल रहे हैं, यानी कि जिस भी ओनर की डिटेल डाल रहे हैं वो उस कंपनी का मैनेजर है या पार्टनर है या प्रोपराइटर है या जो भी उसका डेजिग्नेशन है वो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद अगर डीन नंबर है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको ऐसे छोड़ सकते हैं। अगर वो इंडियन सिटीजन है तो आपको यहाँ पे येस पे करना है, जैसे ऑलरेडी है। अगर आपका इंडियन सिटीजन नहीं है, यानी कि जिसकी आप यहाँ पे डाल रहे हैं, जिसका आप यहाँ पे GST नंबर ले रहे हैं, तो आपको इसको नो पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको पार्टनर या डायरेक्टर की डिटेल आपको डालनी पड़ेगी, पैन नंबर भी आपको डालना पड़ेगा, एड्रेस भी आपको डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको उसकी डिटेल डालनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको उसका रेजिडेंस एड्रेस डालना है, यानी कि जो भी उसका रेजिडेंस एड्रेस है यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको उसका passport size photo upload करना है। उसके बाद अगर आपका सेम ऑथोराइज पर्सन है, यानी कि जो आपने यहाँ पे ऊपर डिटेल डाली हुई है, जिस भी ओनर की डिटेल डाली है, अगर वही यहाँ पे ऑथोराइज पर्सन है तो यहाँ पे यस पे क्लिक करना है, नहीं तो आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे जैसे आप उसको ऑथोराइज पर्सन करेंगे तो यहाँ पे उसकी डिटेल ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगी और इसमें आपको यहाँ पे टिक करना है, नहीं कि प्राइमरी ऑथोराइज है तो यहाँ पे इसको क्लिक करना है, तो ये आपका प्राइमरी ऑथोराइज यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट उसमें पहुंच जाएंगे। यहाँ पे अगर आपका कोई और ऑथोराइज रिप्रेजेंटेटिव है या कोई भी ऑथोराइज पर्सन है तो आपकी डिटेल उसको यहाँ पे डालनी है, नहीं तो आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे इस ऑप्शन में कि प्रिंसिपल पैलेस ऑफ बिजनेस, तो यहाँ पे आपका जो office है यहाँ पे आपको अपने office की डिटेल डालनी है, आपका एड्रेस है यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस डालना है। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट पिन कोड के साथ यहाँ पे पूरा कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे डालना है। यानी कि जिस बॉक्स में स्टार लगे हुए हैं ये वो मैंडेटरी हैं, जैसे यहाँ पे स्टार लगा हुआ है ये मैंडेटरी है, आप इसमें छोड़ सकते हैं, इसमें छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्टार लगा हुआ तो ये मैंडेटरी है, यहाँ पे आपको डालना है।
यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालनी है। यहाँ पे आपको अगर आपकी कंपनी खुद की है या आपकी जो ESTABLISHMENT या आपकी शॉप खुद की है तो यहाँ पे आप अपने नाम से इलेक्ट्रिसिटी बिल यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आपकी किसी और के नाम से है, जैसे कि अगर आपके ESTABLISHMENT आपके फादर के नाम से, यानी कि जो भी दुकान आपके फादर के नाम से या मदर के नाम से है, तो आप अपने फादर मदर के नाम से यहाँ पे आपको रेंट एग्रीमेंट बनवाना पड़ेगा। यानी कि वो शॉप आपको अपने फादर से या अपनी मदर से रेंट पे लेनी पड़ेगी। अगर वो शॉप या ESTABLISHMENT किसी अदर पर्सन के नाम है, अदर पर्सन के नाम पर है, तो आपको उसके नाम से रेंट एग्रीमेंट बनवाना पड़ेगा और यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। अगर उस रेंट एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग आपको उसका इलेक्ट्रिसिटी बिल मिल जाता है तो आप वो भी अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो आपको दो बार यानी कि दोनों ऑप्शन में यहाँ पे रेंट एग्रीमेंट यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको बिजनेस सेलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे सर्विस ऑफ सप्लाई है तो यहाँ पे सर्विस ऑफ सप्लाई है। अगर आप किसी भी प्रकार की सर्विस देते हैं, वहाँ पे अगर आप मटेरियल नहीं देते हैं तो आप सिर्फ सर्विस देते हैं तो यहाँ पे सर्विस ऑफ सप्लाई पे क्लिक करना है। अगर आपका और कोई बिजनेस है, यानी कि आपका यहाँ पे वर्क कॉन्ट्रैक्ट है, यहाँ पे रिटेल बिजनेस है, लीज बिजनेस है, यहाँ पे फैक्ट्री मैन्युफैक्चरिंग है या कोई और बिजनेस है, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। अगर इसके अकॉर्डिंग भी यहाँ पे आपको कोई बिजनेस नहीं मिलता है तो यहाँ पे अदर पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपने बिजनेस का नाम यानी कि जो उस प्रकार का भी आपका बिजनेस है यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगर यहाँ पे आपके बिजनेस की कोई और डिटेल है तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। यहाँ पे जैसे यहाँ पे ऐड का ऑप्शन नहीं है तो आपको यहाँ पे बैक जाना है, तो यहाँ पे क्लिक करना है और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके बिजनेस की डिटेल आपको डालनी है। अगर आपकी और कोई बिजनेस एक्टिविटी नहीं है, बिजनेस पहले से नहीं है, तो आपको इसको नो पे क्लिक करना है। आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपने बिजनेस का यानी कि जिस प्रकार का आपका बिजनेस है, आप सर्विस प्रोवाइडर हैं तो आपको सर्विस प्रोवाइडर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपने बिजनेस से रिलेटेड यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अगर आप मैन पावर सप्लाई हैं तो आप यहाँ पे ये आप डाल सकते हैं कि एसएससी कोड है, सर्विस अकाउंटिंग कोड, और यहाँ पे आपका जो बिजनेस है यहाँ पे आ जाएगा। अगर किसी और टाइप का आपका बिजनेस है, जैसे प्लेसमेंट है, तो यहाँ पे आप प्लेसमेंट डालेंगे तो प्लेसमेंट सर्विस का यहाँ पे अलग एसएसएन कोड है, यहाँ पे आ जाएगा, आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। यानी कि जितने भी आपके बिजनेस है आपको यहाँ पे डाल के सिलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप इसके साथ साथ गुड्स प्रोवाइड करते हैं, यानी कि कोई भी मटेरियल सप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे आपको उसकी डिटेल डालनी है। जैसे कि यहाँ पे मैं डाल देता हूँ हाउस कीपिंग। यहाँ पे हाउस कीपिंग मटेरियल का ये भी जो भी आपका बिजनेस है, जिस प्रकार का भी आपका मटेरियल है या जिस टाइप का भी आप बिजनेस करते हैं, मटेरियल सप्लाई करते हैं, वो यहाँ पे सारी डिटेल आ जाएंगी। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि हम सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये मैं फर्स्ट वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये मेरा गुड्स अकाउंटिंग कोड होगा और ये मेरा सर्विस अकाउंटिंग कोड होगा। यानी कि यहाँ पे आपको अपने कोड नंबर डालने हैं और उसके बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, अगर यहाँ पे कोई स्पेसिफिकेशन है जैसे स्टेट एक्साइज लाइसेंस है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे छोड़ सकते हैं, यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको बॉक्स मिल जाएगा, यानी कि जो डिक्लेरेशन दी गई है वो सही है, करेक्ट है, यानी कि एक डिक्लेरेशन टाइप का बॉक्स है। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको प्लेस डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको उसका नेम और आपको पैन नंबर मिल जाएगा, यानी कि जो भी ओनर है यहाँ पे मिल जाएगा, ये आपको सिलेक्ट करना है और आपको ईवीसी कोड पे क्लिक कर देना है, या फिर आप डीएससी से भी इसको अप्रूव कर सकते हैं। जैसे मैं इसको ईवीसी कोड यानी कि इलेक्ट्रिक वेरिफिकेशन कोड के थ्रू इसको मैं अप्रूव करूंगा। जैसे मैं ईवीसी कोड पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यानी कि दोनों पे यहाँ पे एक ओटीपी गया है। आप दोनों में से कोई भी एक ओटीपी यहाँ पे डाल सकते हैं और इसको वैलिडेट आपको करना है। जैसे आप इसको वैलिडेट करेंगे, ये एप्लीकेशन यानी कि GST ऑफिसर के पास चली जाएगी, जो आपकी सर्कल है, जो आपका, जो आपकी रेंज है उसके पास चली जाएगी और इस एप्लीकेशन को वो चेक करेगा, वेरीफाई करेगा। अगर उसको इस एप्लीकेशन में किसी वेरिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, यानी कि क्लैरिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, आपने कोई डिटेल नहीं डाली है, बिजनेस ऑफ पैलेस नहीं डाला है, या फिर आपने जो डिटेल इसमें अपलोड की है वो क्लियर, क्लियर नहीं है, उसमें क्लियरिटी नहीं है, तो इस एप्लीकेशन वो क्लैरिफिकेशन के लिए डाल सकता है और उसके बाद आपको उसका क्लैरिफिकेशन देना पड़ेगा। अगर आपका क्लैरिफिकेशन एक्सेप्ट हो जाता है, यानी कि जो उन्होंने क्लैरिफिकेशन डाला था, अगर आप उसी के अकॉर्डिंग अपना क्लैरिफिकेशन डाल देते हैं तो आपका GST नंबर अप्रूव हो जाता है। अगर जो आपने यहाँ पे डिटेल डाली है, आपके रेंट एग्रीमेंट में प्रॉपर एड्रेस लिखा हुआ होना चाहिए, जैसे कि plot number, shop number, near by, या जो भी एक कंप्लीट एड्रेस होता है वो होना चाहिए, तो आपकी एप्लीकेशन में कोई भी क्लैरिफिकेशन यहाँ पे नहीं आएगी और आपकी जो GST नंबर है, आपका GST नंबर अप्रूव हो जाएगा। अगर आपके रजिस्ट्रेशन में किसी भी प्रकार की क्लैरिफिकेशन आती है, अगर कोई भी क्लैरिफिकेशन आती है तो क्लैरिफिकेशन आपको कैसे डालनी है तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो आपके पास हमारी पहुंचती रहे।